नमस्कार, Bharat Live देख रहे हैं आप। लगातार ये चर्चाएँ अब बहुत तेज़ी से शुरू हो गई हैं कि इस देश में एक सत्र बुलाई गई है जो विशेष सत्र के नाम से जानी जाएगी। इस सत्र में होगा क्या, इस बात को लेकर के संशय और कयासों का बाजार गर्म है। आपको बता दें कि सितंबर महीने में चार पाँच दिनों के लिए यह सत्र बुलाई गई है जो 18 से 22 तक होगी। इस सत्र में क्या-क्या होगा इस बात की अभी तक कोई भी चीज़ें स्पष्ट होकर के सामने नहीं आई हैं, लेकिन चर्चाएँ बहुत तेज़ हैं और ये चर्चाएँ और ज़्यादा जब मजबूत हो जाती हैं कि कोई आधिकारिक व्यक्ति इन सब बातों पर अपनी बात रखता हो। जगदीप धन धनखड़, जिनको आप जानते होंगे, राज्यसभा में सभापति हैं। इन्होंने एक कार्यक्रम के दौरान बहुत सारी बातें बताई है जिसमें उन्होंने इशारों इशारों में ये कहा है कि इस सत्र में होने क्या जा रहा है। 2024 के चुनाव से पहले और इंडिया गठबंधन के मजबूत होने के दावों के बीच इस सत्र का काफ़ी महत्व बताया जा रहा है। कहा यह जा रहा है कि भारतीय जनता पार्टी और खास करके नरेंद्र मोदी के डर का ये सत्र है। इस सत्र में बहुत सारी ऐसी चीज़ें पास की जाएगी, इस सत्र में लाई जाएंगी जिसको लेकर के आने वाले 2024 के चुनाव में फ़ायदा भारतीय जनता पार्टी को मिले। विपक्ष के इन सारे तोहमतों के बाद कहा यह जा रहा है कि ये जो सत्र बुलाया गया है इसमें पास होने वाले बिल इस देश को के भविष्य का निर्धारण करेंगे। आपको बता दें कि इस बीच उपराष्ट्रपति जो लगातार इस बात को कह रहे थे कि आरक्षण बिल की ओर संकेत कर रहे थे, हालांकि इस सत्र में क्या खास होने वाला है इस पर अभी कुछ स्पष्ट नहीं की गई है। आपको बता दें कि इस पूरे मामले को लेकर के जिस तरह से चेयरमैन और उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ ने अहम बयान दिया है, उन्होंने जयपुर में अपनी बात को रखते हुए कहा कि इस बिल के तहत या इस बैठक के तहत कौन-कौन सी बातें सामने आएंगी। खास करके उन्होंने एक बहुत बड़े मुद्दे पर अपनी नज़र तवज्जो दी है। उसमें कहा गया है कि महिलाओं को लेकर के एक बिल आने वाला है जिसमें महिलाओं को आरक्षण देने की बात कही जा रही है। इसका मतलब आप समझ सकते हैं कि अगर महिलाओं को आरक्षण देने का ये बिल पास होता है तो इसके बाद लोकसभा चुनाव से पहले कई सीटें बढ़ाई जाएंगी या फिर जो आम सीटें हैं उसमें कटौती की जाएगी। इस बात को लेकर के चर्चा चल ही रही थी कि इसी बीच में भारत के नाम को लेकर के भी चर्चा चल रही थी कि इंडिया हटा करके भारत नाम किया जाएगा। बात यहीं तक नहीं थी, इसके अलावे वन नेशन वन इलेक्शन की भी बात चल रही थी। लेकिन इन सारी बातों पर जो चर्चाएं चल रही हैं उन चर्चाओं में जगदीप धनखड़ ने कहा है कि जल्द ही देश की संसद और विधानसभाओं में महिलाओं को उचित भागीदारी मिल सकती है। जगदीप धनखड़ का ये बयान इसलिए भी अहम माना जाता है क्योंकि संसद के विशेष सत्र को लेकर कई तरह के कयास लगाए जा रहे हैं। बयान महिला आरक्षण बिल को लेकर के है और इस पर चर्चाएं भी शुरू हो गई हैं। आपको बता दें कि एक तरफ जहां बातें शुरू की जा रही हैं कि 100 साल में जब दो, दो हज़ार सैंतालीस में भारत सुपर पावर बनने जा रहा है, तो ऐसी स्थिति में इस तरह की बैठकें और फैसले बहुत ज़रूरी हैं। जहां एक तरफ भारतीय जनता पार्टी और एनडीए की सरकार इस विशेष सत्र को लेकर के काफ़ी आशान्वित है, तो वहीं दूसरी तरफ इसको लेकर के कयासों के बाजार भी गर्म है। जो विपक्ष में हैं, जो गैर भाजपाई दल हैं, वो इसका जमकर विरोध कर रहे हैं। ऐसी स्थिति में देखना दिलचस्प होगा कि क्या का निकल करके सामने आता है और किन बिलों पर, किन बातों पर मुहर लगती है। इन सारी बातों को लेकर के हमारी नज़र बनी हुई है, आपकी नज़र Bharat Live पे होनी चाहिए। बहुत बहुत धन्यवाद।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो Subscribe बटन दबा के चैनल के Subscribe कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।